नमस्कार दोस्तों, Sanskriti I A S YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज बात करेंगे भारतीय अंटार्कटिक विधेयक दो हज़ार बाईस के बारे में। अंटार्कटिका क्षेत्र क्यों महत्वपूर्ण है भारत के लिए, अंटार्कटिका संधि क्या है, अंटार्कटिका ये विधेयक जो भारतीय अंटार्कटिक विधेयक है इसमें क्या क्या महत्वपूर्ण प्रावधान हैं और इन इसका अंटार्कटिका संधि से क्या संबंध है, इन सब सभी चीज़ों पर आज हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि आज हम लोगों को क्या क्या पढ़ना है। सबसे पहले यह चर्चा में क्यों है, क्या है इस विधेयक में, विधेयक का टाइमलाइन देखेंगे, विधेयक के बारे में विस्तार से बात करेंगे, विधेयक के अनुसार अंटार्कटिका में शामिल क्षेत्र के बारे में देखेंगे, अंटार्कटिका से भारत का पुराना रिश्ता क्या है इसको समझेंगे और फिर फाइनली अभ्यास प्रश्न देखेंगे। अगर हम न्यूज़ देखें तो monsoon session domestic laws extended to Indian centres in Antarctica. तो भारत का जो केंद्र है अंटार्कटिक में, वहां तक घरेलू कानून का विस्तार हो गया है, ऐसा बोला जा रहा है। फिर कहा जा रहा है कि जो अंटार्कटिक बिल दो हज़ार बाईस है उसको अपर हाउस में रखा गया और उसके बाद ध्वनि मत से वो पारित हो गया। तो एक अगस्त को ये अपर हाउस से पारित हुआ था, अप्रैल में ये लोकसभा में रखा गया, उसके बाद जुलाई के महीने में ये लोकसभा से पारित हुआ था और फिर उसके बाद ये अगस्त में एक अगस्त को राज्यसभा से भी पारित हो गया। इसके बारे में हम लोग देखेंगे जब इसका टाइमलाइन देखेंगे, ठीक है। इसमें आप देख रहे हैं इसको रखा किसके द्वारा गया था, तो अर्थ साइंस जो मिनिस्टर हैं उनका नाम है जितेंद्र सिंह, उसके द्वारा ही इस विधेयक को रखा गया था। अंटार्कटिक या अंटार्कटिका, इसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं, थोड़ा सा बेसिक इंट्रोडक्शन जान लेते हैं। तो ये सबसे सदर्न कॉन्टिनेंट है, सबसे दक्षिणतम महाद्वीप है। साथ ही साथ यह दक्षिणी गोलार्ध के अंटार्कटिक क्षेत्र और लगभग पूरे तरीके से अंटार्कटिक वृत्त के दक्षिण में स्थित है। तो यह दक्षिणी गोलार्ध के अंटार्कटिक क्षेत्र और पूरे तरीके से अंटार्कटिक वृत्त के, आप देख सकते हैं ये अंटार्कटिक सर्किल है, इसके पूरे तरीके से ये दक्षिण में स्थित है। और यहाँ पर आप अंटार्कटिका के इलाका को भी देख सकते हैं। चलिए, यह चारों ओर से किससे घिरा हुआ है? सदर्न ओशियन से घिरा हुआ है, दक्षिणी महासागर से घिरा हुआ है। इसका जो एरिया है वो एक सौ चालीस लाख किलोमीटर का एरिया है। एक सौ चालीस लाख किलोमीटर स्क्वायर मींस वर्ग किलोमीटर का एरिया है। एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका के बाद यह पृथ्वी का पांचवां सबसे बड़ा महाद्वीप है। अगर देखिए तो लगभग इसका अंठानवे प्रतिशत भाग जो है वो बर्फ से आच्छादित है। एक दशमलव छह किलोमीटर मोटी बर्फ से, औसतन एक दशमलव छह किलोमीटर मोटी बर्फ से अट्ठानवे प्रतिशत भाग इसका आच्छादित है। थोड़ी सी और विशेषता के बारे में अगर देखें अंटार्कटिक क्षेत्र की, तो इसे विश्व का सबसे ठंडा, शुष्क, ड्राई भी, कोल्ड भी और तेज हवाओं वाला ये महाद्वीप है।
इसको एक रेगिस्तान माना जाता है क्योंकि यहाँ पर जो वार्षिक वर्षा है वो दो सौ मिलीमीटर की होती है, आठ इंच की वर्षा होती है और उसमें भी ज़्यादातर कोस्टल इलाकों में, तटीय क्षेत्र में वर्षा होती है। यहाँ पर यहाँ पर कोई स्थायी निवास नहीं है, कोई यहाँ पर जाकर मतलब ऐसा नहीं है कि घर बनाकर वहाँ रह रहे हैं, ऐसा नहीं है। यहाँ पर एक हज़ार से पाँच हज़ार लोग रहते हैं। वो साथ सामान्य तौर पर क्या है, वो लोग अनुसंधान के क्षेत्र में काम करते हैं, इस इलाके में अनुसंधान करते हैं। यहाँ पर सिर्फ शीतानुकूलित पौधे हैं, मतलब वैसे पौधे जो ठंड में रह सकते हैं उस प्रकार के पौधे हैं और साथ ही साथ उस प्रकार के ही जीव ही यहाँ पर जीवित हैं, जैसे पेंगुइन, सील, निमिटोड, टार्डिग्रेड, पिस्सू और विभिन्न प्रकार के शैवाल तथा यहाँ पर टुंड्रा वनस्पति भी इसमें शामिल हैं। तो वैसे वनस्पति या वैसे जीव जो ठंड में रह सकते हैं वही यहाँ पर आपको दिखाई पड़ेंगे। सबसे महत्वपूर्ण बात एक और भी चीज है यहाँ पर, एक सवाल आपके मन में उठता होगा कि अरे अंटार्कटिक क्षेत्र महत्वपूर्ण क्यों है, क्यों जरूरी है इतना यह क्षेत्र। तो अगर हम इसके बारे में बात करें कि अंटार्कटिक क्षेत्र जो है वो इतना महत्वपूर्ण क्यों है, तो इसमें मैं क्या क्या आपको बताऊंगा, थोड़ी सी एक दो बातों को समझने का प्रयास करते हैं। तो देखिए, जो ये क्षेत्र है इसकी विशेषता क्या है अंटार्कटिक क्षेत्र की। तो सबसे पहले यहाँ पर माना जाता है कि जो आइस सीट है, जो बर्फ से आच्छादित, चूंकि अट्ठानवे परसेंट भाग बर्फ बर्फ से आच्छादित है, तो उसके नीचे माना जाता है कि बहुत बड़ा एक साफ पानी का सोर्स है, तो फ्रेश वाटर का ये सोर्स है इसके नीचे, ठीक है। साथ ही साथ प्रकृति के बारे में अगर आपको जानना है तो नेचर के बारे में जानकारी यहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। तो रिसर्च के माध्यम से यहां से आप नेचर के बारे में आप जान सकते हैं, प्रकृति के बारे में आप विस्तार से जान सकते हैं। तीसरा, क्लाइमेट कैसा था आज से लाखों साल पहले, क्लाइमेट किस प्रकार का था, पर्यावरण किस प्रकार का था, इसके बारे में आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो विश्व के बहुत सारे ऐसे रोचक तत्व जैसे क्लाइमेट, जैसे वनस्पति की प्रकृति, जैसे वहां पर जीव किस प्रकार के होते हैं, उनकी विशेषता क्या होती है, ढेर सारे ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जिसको मैं I F कह रहा हूं, रोचक तथ्य, उसके बारे में यहां से आपको जानकारी मिलती है, ठीक है। तो इस कारण से यहां पर आप देखेंगे तो वैज्ञानिकों का जाना लगा रहता है, क्योंकि वैज्ञानिक चाहते हैं कि वर्ल्ड के इस जो इलाके में सबसे दक्षिणतम महाद्वीप में क्या हो रहा है और यहाँ पर कौन कौन से रिसोर्सेस, कौन कौन सी चीजें यहाँ पर मिलती हैं, इसके बारे में थोड़ा सा जानने के लिए आपको यहाँ पर वैज्ञानिक अनुसंधान देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं थोड़ा सा अंटार्कटिक संधि के बारे में। अंटार्कटिक संधि का चूंकि जुड़ाव इस बार के विधेयक से है, क्योंकि अंटार्कटिक संधि जिन्होंने साइन किया उसके बाद उन देशों पर ये ऑब्लाइज्ड थे वो देश, मतलब उन देशों को उससे संबंधित अंटार्कटिक संधि से संबंधित ही कानून अपने देश में भी बनाना था और ये उनके लिए मैंडेटरी था। शायद मैं आपको समझा नहीं पाया, फिर से बताता हूं। देखिए, अंटार्कटिक संधि जिन देशों ने साइन किया है, या अंटार्कटिक संधि क्या है इस पर हम लोग विस्तार से बात करेंगे, लेकिन अंटार्कटिक संधि जिन देशों ने साइन किया है उन देशों के लिए ये मैंडेटरी था, ये मतलब आवश्यक था कि वह अपने गृह देश में, मतलब अपने घर में, अपने देश में इससे संबंधित ही एक कानून बनाए। ठीक है, तो इस कारण से ही भारतीय अंटार्कटिक विधेयक दो हज़ार बाईस लाया गया था। ठीक है, तो इसीलिए अंटार्कटिक संधि को जानना काफी जरूरी है। तो देखिए, अंटार्कटिक महाद्वीप को केवल वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए, केवल साइंटिफिक रिसर्च के लिए, न कि यहाँ पर इसको सैन्यकृत करने के लिए, केवल और केवल साइंटिफिक रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए तथा असैन्यकृत क्षेत्र बनाने के लिए। ऐसा नहीं कि यहीं पर जो है इस क्षेत्र को ही मिलिट्राइज कर दिया गया देशों के द्वारा, ऐसा ना हो। इसके लिए एक दिसंबर उन्नीस सौ उनसठ को वॉशिंगटन में बारह देशों ने मिलकर एक संधि पर साइन किया, जिसको कहा गया अंटार्कटिका संधि। जब स्टार्टिंग में बारह देश इसमें जो थे, मूल हस्ताक्षरकर्ता कौन कौन है? Argentina, Australia, Belgium, Chile, France, Japan, New Zealand, Norway, दक्षिण अफ्रीका, सोवियत संघ, यू के और यू एस। ठीक है, तो इस समय भारत नहीं है, स्टार्टिंग में भारत नहीं है, भारत बाद में आता है, आप देखेंगे। यह संधि वर्ष उन्नीस सौ इकसठ में लागू हुई है। इसके पश्चात कई अन्य देशों ने इसे स्वीकार किया है। अगर भारत को देखा जाए तो भारत ने इसे कब स्वीकार किया? उन्नीस सौ तिरासी में। ठीक है, और इसमें लगभग अभी चौवन जो है वो इसके पक्षकार हैं, चौवन साइन करने वाले देश हैं, हस्ताक्षरकर्ता देश हैं, और इसका मुख्यालय ब्यूनस आयर्स अर्जेंटीना में है। अगर बात करें इसके प्रमुख प्रावधान की, इस संधि में क्या क्या बातें हैं, तो यहाँ पर एक चीज तो आपने देख ही लिया था स्टार्टिंग में ही, उद्देश्य में ही, कि यहाँ पर वैज्ञानिक अनुसंधान को बढ़ावा देना है, साइंटिफिक रिसर्च को बढ़ावा देना है। देश महाद्वीप का उपयोग केवल शांतिपूर्ण उद्देश्यों के लिए कर सकते हैं। यहाँ इस महाद्वीप का उद्देश्य विभिन्न देशों के द्वारा शांतिपूर्ण उद्देश्यों के लिए किया जाए, वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए किया जाए, न कि यहाँ पर इस क्षेत्र को सैन्यकृत करने के लिए किया जाए। सैन्य गतिविधियों, परमाणु परीक्षणों और रेडियोधर्मी कचरे, पता चला कि जो रेडियो एक्टिव मटेरियल्स है उसके जो वेस्ट हैं उसका निस्तारण करना, उसको कहाँ फेंका जाए, तो चले जाओ भाई अंटार्कटिका, ये सब करने के लिए नहीं। तो सैन्य गतिविधियों के लिए भी नहीं, परमाणु परीक्षणों का भी यहाँ निषेध है और रेडियोधर्मी कचरे के निपटान का भी निषेध है इस संधि के तहत।
और साथ ही साथ क्षेत्रीय संप्रभुता को निष्प्रभावी करना। इसका मतलब है कि कोई देश ये ना बोले कि कोई देश इस पर कोई नया दावा करने या मौजूद दावे का विस्तार न करे, ये ना करे कोई नया दावा कर दे कि ये इलाका मेरा है, ये क्षेत्र मेरा है अंटार्कटिका में, ऐसा कोई ना करे। साथ ही साथ इस संधि पर किसी देश की इस महाद्वीप पर दावेदारी संबंधी किसी विवाद पर रोक लगा दी गई। ऐसा कोई ना बोले कि ये महाद्वीप मेरा ही है, जैसे चाइना ने कह दिया ये महाद्वीप मेरा है, पूरा अंटार्कटिका मेरा है, तो इस पर रोक लगा दी गई है इस संधि के माध्यम से। अब थोड़ा देखते हैं इस विधेयक में क्या है। तो भारतीय अंटार्कटिक विधेयक दो हज़ार बाईस, अंटार्कटिक संधि जो मैंने आपको बताया, साथ ही साथ अंटार्कटिक समुद्री जीव संसाधन संबंधी कन्वेंशन और अंटार्कटिक संधि के लिए पर्यावरण संरक्षण पर प्रोटोकॉल, ये तीनों चीज। पहला ये अंटार्कटिक संधि, दूसरा अंटार्कटिक समुद्री जीव संसाधन संबंधी कन्वेंशन और तीसरा अंटार्कटिक संधि के लिए पर्यावरणीय संरक्षण पर प्रोटोकॉल। इन तीनों को इफेक्टिव यानी प्रभावी बनाने का प्रयास किया गया है। ठीक है, इन तीनों को लागू करने का प्रयास किया गया है इस विधेयक के माध्यम से। यह अंटार्कटिक के वातावरण के संरक्षण तथा इस क्षेत्र में संभावित विवादों को विनियमित करने की भी परिकल्पना करता है। जो भी अंटार्कटिक क्षेत्र में विवाद उत्पन्न हो सकते हैं विभिन्न देशों के द्वारा, जो भी विवाद उत्पन्न हो सकते हैं, और साथ ही साथ यहाँ पर जो यहाँ का वातावरण है, जो एटमॉस्फेयर है, और साथ ही साथ यहाँ पर इस इलाके का संरक्षण, इन तीनों चीज़ों को इस विधेयक के माध्यम से संरक्षित करने का प्रयास या फिर विनियमित करने का प्रयास किया जाएगा। टाइमलाइन अगर देखिए तो एक अप्रैल को प्रस्तावित हुआ, पारित जुलाई बाईस को हो गया लोकसभा में, और अगस्त एक को ध्वनिमत से राज्यसभा में भी पारित हो गया। ये पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय की ही वेबसाइट से मिला है। इस विधेयक के उद्देश्य क्या है? तो सबसे पहले जो भी भारत अंटार्कटिक में जो भी गतिविधि करता है उसके लिए इस विधेयक के माध्यम से क्या मिल गया, एक नीतिपूर्ण ढांचा, ठीक है, नीतिगत ढांचा, मतलब एक तरह से इस कानून में जो जो बातें हैं, ठीक है, उस बातों को ही हम लोग अंटार्कटिक क्षेत्र में लागू करने का प्रयास करेंगे। तो क्या होगा इससे कि हमारे पास एक पहले से ही एक ढांचा होगा और उस ढांचे के अनुरूप ही हम लोग काम करेंगे। जैसे मान लीजिए कि आज मुझे दिल्ली जाना है, ठीक है, तो दिल्ली जाना है तो मैं क्या करूंगा, या फिर कोलकाता जाना है तो क्या करूंगा, पहले से ही एक प्लान कर लूंगा, एक ढांचा मेरे पास होगा कि देखो ऐसे कलकत्ता जाना है, ऐसे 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 चीज़ों को करना है। तो उससे क्या होगा कि जाने के बाद परेशानी नहीं होगी या फिर कुछ गलत नहीं होगा। तो सीधा सीधी जाओ और सीधा सीधी वहां पर उन चीज़ों को ही करो जिसका आपने ढांचा तैयार कर रखा है, ठीक। पर्यटन के प्रबंधन और सतत विकास सहित भारतीय अंटार्कटिक कार्यक्रम की गतिविधियों को सुविधाजनक बनाना, तो जो हम वहां पर एक्टिविटी कर रहे हैं उसको सुविधाजनक बनाएंगे, साथ ही साथ वहां पर सतत विकास का भी ध्यान रखेंगे अंटार्कटिक क्षेत्र में, और साथ ही साथ वहां पर जो टूरिज्म होता है उसका भी बेटर प्रबंधन करेंगे।
अंटार्कटिक शासन एवं पर्यावरण संरक्षण समिति स्थापित करना, तो ये एक समिति स्थापित करने की बात है भारत के द्वारा इस विधेयक में, इस पर बात करेंगे, जिससे क्या होगा, प्रासंगिक अंतर्राष्ट्रीय कानूनों की निगरानी, कार्यान्वयन और अनुपालन सुनिश्चित हो सकेगा। जो भी अंटार्कटिक क्षेत्र के लिए कानून है उन कानूनों का पालन हो ये सुनिश्चित हो सकेगा, उसकी निगरानी की जा सकेगी, उन कानूनों का कार्यान्वयन या फिर इम्प्लीमेंटेशन किया जा सकेगा जो भी इस क्षेत्र से संबंधित अंतर्राष्ट्रीय कानून है। एवं साथ ही साथ जो वहां पर उत्सर्जन मानक है, अब ऐसा नहीं कि जाकर वहां पर आप ज़्यादा से ज़्यादा इमिशन करने लगिए, तो उसकी निगरानी, कार्यान्वयन तथा अनुपालन सुनिश्चित हो। सुरक्षा नियमों की निगरानी करनी है, कार्यान्वयन करना है और उसका पालन करवाना है। तो ये जो संरक्षण समिति है, अंटार्कटिक शासन एवं पर्यावरण संरक्षण समिति, इसका उद्देश्य ही है कि भाई अंटार्कटिक क्षेत्र में जो भी इंटरनेशनल कानून है, इंटरनेशनल लॉ है, उसको लागू करें, उसका क्रियान्वयन करें, उसकी निगरानी करें। साथ ही साथ जो भी मानक हैं, जो भी स्टैंड पैरामीटर्स हैं इमिशन का, उत्सर्जन का, जो भी पैरामीटर्स हैं उसको भी प्रॉपर तरीके से उसका भी कंट्रोल करना, उसको देखना, उसका भी पालन सुनिश्चित कराना। और ढेर जो भी नियम है, जो भी कानून है, उन सभी जो भी सिक्योरिटी रिलेटेड कानून है, इन सभी चीजों को ध्यान में रखना। विधेयक के प्रावधान क्या है, क्या क्या इसमें बात है, तो परमिट के बिना किसी भी अभियान या व्यक्ति का अंटार्कटिक में प्रवेश वर्जित है। तो बिना परमिट के किसी को भी यहां पर आना वर्जित है, किसी भी अभियान का या फिर किसी भी व्यक्ति का। यहां परमिट द्वारा केवल वैज्ञानिक अनुसंधान की अनुमति ही मिलेगी, केवल और केवल साइंटिफिक रिसर्च कर पाएंगे आप। जो भी यहाँ के पौधे हैं, स्थानिक पौधे को नुकसान पहुंचाने वाली गतिविधियों पर सख्त रोक है, नहीं तो वहां से उससे क्या होगा, वहां का जो वातावरण है, वहां का जो पर्यावरण है, वो असंतुलित हो जाएगा। यहाँ से कोई भी वनस्पति के ले जाने पर रोक है। भारतीय टूर ऑपरेटर्स के लिए भी परमिट जरूरी है, जो भी टूरिज्म के लिए अगर लेके जाते हैं तो उसके लिए भी परमिट जरूरी है। अंटार्कटिक में कुल चालीस स्थायी अनुसंधान केंद्र हैं, जिसमें भारत के मैत्री, भारती इत्यादि शामिल हैं। तो यहाँ पर कुल चालीस रिसर्च सेंटर्स हैं और उसमें से भारत के भी कुछ कुछ रिसर्च सेंटर हैं, आगे भी पढ़ेंगे हम लोग। वैसे मैत्री, भारती इत्यादि भारत के रिसर्च सेंटर्स हैं। तो परमिट जो है वो किसी बिना परमिट के कोई जा नहीं सकता। परमिट केवल साइंटिफिक कार्यों के लिए मिलेगा। अब जा करके वहां पर आप वहां के जो पौधे होंगे उसको आप पता चला उसको आप नुकसान पहुंचा रहे हैं, ऐसा भी मत नहीं कर सकते आप, वनस्पति को लेकर नहीं आ सकते। टूर टूर अगर टूरिज्म के लिए कोई बात है तो उसके लिए भी परमिट जरूरी है। वही सब इस विधेयक में प्रावधान है।
परमिट की जरूरत कब होगी? ठीक है, अगर अंटार्कटिक में जाकर कोई भारतीय अभियान का प्रवेश हो जाए तो परमिट की जरूरत पड़ेगी, या फिर उसका वहां रहना तो उस समय परमिट की आवश्यकता पड़ेगी। ठीक, अंटार्कटिक में किसी व्यक्ति का प्रवेश या भारतीय स्टेशन में रहना, उस समय भी परमिट की आवश्यकता पड़ेगी। बिना परमिट के आप वहां पर किसी किसी व्यक्ति का प्रवेश नहीं हो सकता या फिर भारतीय स्टेशन में जाकर वो रह नहीं सकता। भारत में पंजीकृत जहाज या विमान का अंटार्कटिक में प्रवेश या वहां पर रहना, तो भारत में कोई रजिस्टर्ड जहाज है उसका अंटार्कटिक में प्रवेश बिना परमिट के नहीं हो सकता, और उसका भारतीय स्टेशन जो अंटार्कटिक में स्टेशन है भारत का, वहां पर रहना वो भी बिना परमिट के नहीं हो सकता। किसी व्यक्ति या जहाज का खनिज संसाधनों को ड्रिल, ड्रेज या उसकी खुदाई करना या खनिज संसाधनों का सैंपल जमा करना, तो खनिज संसाधनों का सैंपल जमा करने के समय भी या खनिज संसाधनों की खुदाई करते समय इस समय भी परमिट की आवश्यकता पड़ेगी। ठीक है, वैसी गतिविधियां जो वहां पर देसी प्रजातियों को नुकसान पहुंचा सकती है उसके लिए भी परमिट की जरूरत पड़ेगी, कैसा अगर आपको कुछ करना है, या फिर जहाज, विमान, किसी प्रकार का कचरा निस्तारण, आप चाह रहे हैं कि वेस्ट चीजों को वहीं डिस्पोज कर दें, ठीक है, उसके लिए भी परमिट की आवश्यकता पड़ेगी। प्रतिबंधित गतिविधियां क्या है, स्टार्टिंग में ही देखा था आपने, मैंने आपको बोला ना अंटार्कटिका संधि है, उसी को प्रभावी करने का ये विधेयक जो है वो कार्य करता है। ठीक है, तो जैसे उसमें भी था कि भाई आप कोई भी परमाणु विस्फोट या रेडियो एक्टिव कचड़े का निस्तारण नहीं कर सकते, उपजाऊ वहां से मिट्टी पता चला हम लोग यहाँ लेकर आ गए और लगे यहाँ पर खेती करने, ऐसा भी नहीं हो सकता। समुद्र में कचरा, प्लास्टिक या समुद्री वातावरण के लिए नुकसानदेह पदार्थों का निस्तारण करना, अब वहां पर समुद्र में ही यहाँ से लेके गए थे कुछ, उसी का निस्तारण करने लगे, ठीक है, तो कचड़े वगैरह का निस्तारण वहां नहीं करना है। तो ये सब प्रतिबंधित गतिविधियां हैं। बिल बिल किन पर लागू होता है या विधेयक किन पर लागू होता है, तो कोई भी व्यक्ति, जहाज या विमान पर लागू होगा जो बिल के तहत जारी परमिट के अंतर्गत अंटार्कटिक के लिए भारतीय अभियान का हिस्सा है। यह विधेयक भारतीय नागरिकों के साथ साथ विदेशी नागरिकों पर भी लागू होता है। तो इंडियन सिटीजन्स के साथ साथ ये फॉरेन सिटीजन्स पर भी जो है वो लागू होता है। और कोई भी व्यक्ति हो, जहाज हो या विमान, जो बिल के तहत जो परमिट जारी होता है उसके अंतर्गत कहाँ गए हैं, अंटार्कटिक, और वहां के लिए जो भारतीय अभियान है उसका हिस्सा है, इन सभी को परमिट की आवश्यकता या फिर बिल जो है इन्हीं पर लागू होगा। ठीक, बिल जो है वो इन्हीं पर लागू होगा। बिल के अनुसार अंटार्कटिक में शामिल क्षेत्र कौन कौन है, तो अंटार्कटिक महाद्वीप जिसमें आइस शेल्फ्स ये शामिल हैं, इससे सटे महाद्वीपीय शेल्फ्स के सभी क्षेत्र, तो महाद्वीपीय शेल्फ भी शामिल हैं, आइस शेल्फ भी शामिल हैं, और सभी द्वीप, ठीक है, आइस शेल्फ्स के सहित सभी जो आइलैंड्स हैं वो भी शामिल हैं। साठ डिग्री अक्षांश के दक्षिण में स्थित सभी समुद्र और वायु क्षेत्र। तो देख रहे हैं आप इसके अंतर्गत बिल में जो अंटार्कटिक क्षेत्र में किनको किनको शामिल किया गया है। तो सबसे पहले आपने देखा कि अंटार्कटिक महाद्वीप जिसमें आइस शेल्फ है वो शामिल है, कॉन्टिनेंटल शेल्फ है वो शामिल है, साथ ही साथ सभी द्वीप आइस शेल्फ के साथ जितने भी द्वीप हैं वो शामिल हैं, और साठ डिग्री अक्षांश के नीचे, साठ डिग्री अक्षांश के दक्षिण में जितने भी समुद्र और वायु क्षेत्र हैं सभी इसके अंतर्गत शामिल हैं। ठीक है, अब ये देख सकते हैं अंटार्कटिका को यहाँ पर, यहाँ देखिए साउथ पोल है, यहाँ पर प्लस पे लिखा हुआ है। ठीक है, इधर इंडियन ओशियन है, यहाँ पर पैसिफिक ओशियन दिख रहा है, ये आपको अंटार्कटिका सर्किल दिख रहा है और उसी के दक्षिण में ये स्थित है। यहाँ पर और विस्तार से आप अंटार्कटिका क्षेत्र को समझ सकते हैं। यहाँ देख रहे हैं जैसे रोने आइस सेल्फ, तो आइस सेल्फ वगैरह भी जो है वो यहाँ शामिल है, Amery ice shelf, Ross ice shelf. ठीक है, तो जितने भी अलग अलग ये तो आइस सेल्फ हैं, और वैसे अंटार्कटिका के जितने भी आइस सेल्फ हैं सब इसके अंतर्गत शामिल हैं। केंद्र सरकार एक अंटार्कटिक शासन और पर्यावरण संरक्षण समिति भी बनाएगी। ये मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि एक समिति भी बनाने का प्रयास कर रही है केंद्र सरकार, जो क्या करेगा, बहुत सारी चीजों के कार्यान्वयन, निगरानी और अनुपालन को सुनिश्चित करेगा। ठीक है, अब इन जो इस समिति के बारे में थोड़ा सा इसको हम लोग पढ़ लेते हैं। पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के सचिव इस समिति के अध्यक्ष होंगे। रक्षा, विदेशी मामले जैसे विभिन्न मंत्रालयों और राष्ट्रीय ध्रुवीय और महासागरीय अनुसंधान केंद्र, इसके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे। राष्ट्रीय ध्रुवीय और महासागरीय अनुसंधान केंद्र तथा राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद सचिवालय जैसे संगठनों से दस सदस्यों को नॉमिनेट भी किया जाएगा। ठीक है, तो रक्षा, विदेशी मामलों जैसे मंत्रालय, इसको देखिए, फिर साथ ही साथ राष्ट्रीय ध्रुवीय और महासागरीय अनुसंधान केंद्र, साथ ही साथ राष्ट्रीय सुरक्षा महापरिषद सचिवालय, यहां से दस लोगों को नामित किया जाएगा। मंत्रालयों से नामित सदस्य कम से कम संयुक्त सचिव स्तर के अधिकारी होने चाहिए, तो ज्वाइंट सेक्रेटरी लेवल के ही लोग होंगे जो भी मंत्रालय से नामित होंगे। इसके अतिरिक्त अंटार्कटिक के वातावरण और भू राजनीतिक क्षेत्रों से संबंधित जो एक्सपर्ट होंगे वो केंद्र सरकार के द्वारा नामित होंगे। तो वहां के बारे में जो दो एक्सपर्ट जो अंटार्कटिक क्षेत्र के बारे में विशेष ज्ञान रखते हैं वो भी इसमें नामित होंगे। इसका काम क्या था, हम लोगों ने बताया था ढेर सारी चीजों की निगरानी, कार्यान्वयन। उसमें क्या क्या है, जैसे मान लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय कोई कानून है तो उसकी निगरानी करना, उसका क्रियान्वयन करना और उसका अनुपालन सुरक्षित करना, सुनिश्चित करना। सुरक्षा कानून से संबंधित कोई बात हो तो उसका भी निगरानी करना, उसका भी अनुपालन कराना। ठीक है, तो ये सब जो काम है इस समिति का है।
तो ये देख ही लिया आपने, विभिन्न गतिविधियों के लिए अनुमति देना, हालांकि वहां भी देखे थे, यहां भी देख लीजिए। अंटार्कटिक के वातावरण संरक्षण के लिए प्रासंगिक जो भी अंतर्राष्ट्रीय कानून है उसके क्रियान्वयन अनुपालन को सुनिश्चित करना, संधि, कन्वेंशन और प्रोटोकॉल के पक्षों से जानकारी हासिल करना और उनकी समीक्षा करना। जो भी वहां पर संधि होता है अंटार्कटिक क्षेत्र में, जो भी संधि है, कन्वेंशन है, उन सब सभी से संबंधित चीजों को देखते रहना, उनसे उनसे सब सभी संबंधित जो भी जानकारी है उसको प्राप्त करते रहना। अंटार्कटिका में गतिविधि के लिए अन्य पक्षों से फीस, चार्ज इत्यादि पर बात करना कि भाई जो भी गतिविधि हम करेंगे उसके लिए क्या फीस लगेगा, क्या चार्ज लगेगा, इन सब सभी मुद्दे पर यह समिति कार्य करेगी। तो एक तरह से भारत के लिए अग्रणी समिति होगी जो अंटार्कटिका क्षेत्र में जो भी गतिविधि हो रही है उसके लिए जिम्मेदार होगी। विधेयक प्रावधानों के उल्लंघन पर क्या सजा देता है? परमाणु विस्फोट करने पर बीस वर्ष की कैद की सजा हो सकती है, जो कि उम्र कैद तक बढ़ाई जा सकती है और कम से कम पचास करोड़ रुपए का जुर्माना होगा। बिना परमिट के अगर आप अंटार्कटिका में खनिज संसाधनों के लिए ड्रिलिंग करना या गैर देशीय जानवर या पौधे को ले जाने पर सात वर्ष तक की कैद और दस लाख रुपए से पचास लाख रुपए तक का जुर्माना है। बिना परमिट के आप चले गए वहां पर खनिजों की ड्रिलिंग करने, तो इन सब से क्या होगा? इन सब से आपको जुर्माना भरना पड़ेगा और साथ ही साथ जेल भी होगा। ठीक है। केंद्र सरकार विधेयक के तहत एक या एक से अधिक सत्र न्यायालय, ठीक है, सेशन कोर्ट को नामित न्यायालय के रूप में अधिसूचित कर सकती है। ठीक है, तो न्यायालय को भी अधिसूचित कर सकती है, सत्र न्यायालय एक या अधिक से एक से अधिक सत्र न्यायालय को अधिसूचित कर सकती है, नामित कर सकती है और विधेयक के तहत दंडीय अपराधों की सुनवाई के लिए अपने क्षेत्राधिकार को निर्दिष्ट कर सकती है। तो केंद्र सरकार के पास यहाँ शक्ति है कि भाई एक तरह से कोर्ट बना सकती है, सेशन कोर्ट बना सकती है कि जो भी जो भी चीजें यहाँ पर हो रही है, जो भी अपराध हो रहे हैं, उन अपराधों को देखा जा सके, उन अपराधों की निगरानी की जा सके और साथ ही साथ अपने भी शक्ति, जो केंद्र सरकार की शक्ति है, जो उसका क्षेत्राधिकार है, इसको भी निर्दिष्ट कर सकती है। ठीक है। अंटार्कटिक से भारत का पुराना रिश्ता क्या है? भारत अंटार्कटिक संबंधी निम्न संधियों का भी हस्ताक्षर करता है। तो ऐसा नहीं है कि ये कोई पहली बात है जो मतलब हम लोग अंटार्कटिक क्षेत्र में चीजें कर रहे हैं। अंटार्कटिक विधेयक भले आया है, लेकिन इससे पहले भी हमारा अंटार्कटिक से गहरा रिश्ता रहा है। जैसे अंटार्कटिक समुद्री जीवित संसाधनों के संरक्षण पर convention, convention on the conservation of Antarctic marine living resources, Antarctic समुद्री जीवित संसाधनों के संरक्षण के लिए आयोग, commission for the conservation of the Antarctic marine living resources, ये दोनों का जो है वो हस्ताक्षरकर्ता भारत रहा है। अंटार्कटिक ट्रीटी का तो आपने स्टार्टिंग में ही देख लिया था और उन्नीस सौ तिरासी से अंटार्कटिक संधि का भी हस्ताक्षरकर्ता रहा है। भारत के दो अनुसंधान केंद्र मैत्री उन्नीस सौ नवासी में और भारती दो हज़ार ग्यारह में स्थापित। ठीक है, एक सिरमाकर हिल्स में है मैत्री और दूसरा भारती जो है वो लारसेमैन हिल्स में है।
जो मैंने वहां पर आपको कहा था National Centre for Polar and Ocean Research N C P O R, कहां पर कहा था याद है आप लोगों को? इस जगह पर N C P O R. तो N C P O R के बारे में हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं। यहां पर है, देखिए ये वाला जो मैंने कहा था कि वहां पर बताएंगे, ठीक। तो N C P O R क्या है? इसकी स्थापना पच्चीस मई उन्नीस सौ अंठानवे की की गई। यह पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय, जिसको आप अर्थ साइंस मिनिस्ट्री कहते हैं, पूर्व में इसका नाम महासागर विकास विभाग था, उसके का एक स्वायत्त अनुसंधान और विकास संस्थान के रूप में इसकी स्थापना की गई थी। तो ये एक अनुसंधान संस्थान था और डेवलपमेंट कार्य मतलब विकास कार्य के क्षेत्र में काम करता था। यह गोवा में स्थित है। यह अंटार्कटिक में भारत के स्थायी जो स्टेशन है वहां पर, जैसा आपने देखा मैत्री भारती, उसका रखरखाव, समन्वय, कार्यान्वयन के लिए ये एक तरह से नोडल संगठन है। मतलब ये जो भी वहां पर हमारा जो स्थायी संग जो हमारा वहां पर अनुसंधान केंद्र है, उसकी देखरेख, उसकी सभी चीजें की जो बात है वो National Centre for Polar and Ocean Research के अंतर्गत ही आती है, ठीक है। तो उसका रखरखाव हो, वहां पर कार्यान्वयन हो, सब काम यही करता है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं India Antarctic programme since its inception, मतलब स्टार्टिंग में in nineteen eighty one India established three research bases. India ने तीन रिसर्च बेस वहां पर बनाए, अनुसंधान केंद्र बनाए। दक्षिण गंगोत्री जो कि नॉन एक्टिव है, कार्यरत नहीं है, उसके बाद मैत्री एंड भारती, ये दोनों एक्टिव हैं, ठीक है। So far thirty nine expeditions to Antarctica have successfully launched with two thousand scientists from greater than एक सौ बीस एक सौ बीस इंस्टीट्यूशंस। तो आप समझ सकते हैं कि हमारा जो प्रोग्राम है वो काफी वृहत लेवल पर अंटार्कटिका में चल रहा है, ठीक। अब एक सवाल जो आप लोग यहाँ पर बना सकते हैं, ठीक है, वो सवाल क्या है इसको समझते हैं। तो धन्यवाद जो है वो थोड़ा सा लेट से स्टार्ट होगा, अभी हम लोग पहले थोड़ा सवाल को ही देख लें। एक सवाल जो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है, कि जो अंटार्कटिका ट्रीटी है, जो संधि है, ठीक है, अंटार्कटिका जो संधि है उसके प्रमुख प्रावधान क्या हैं, प्रमुख प्रावधान क्या है, ठीक है, अंटार्कटिका संधि के प्रमुख प्रावधान क्या हैं, एक सिंपल सवाल। और क्या यह विधेयक इस संधि को प्रभावी बनाने में मदद करता है? क्या यह विधेयक जो भारतीय अंटार्कटिक विधेयक था, क्या यह विधेयक इस संधि को प्रभावी बनाने में मदद करता है? इस पर बात लिखेंगे, प्रभावी बनाने में मदद करता है।
ठीक है, तो हमने इस संधि के बारे में वैसे एक मिनट, इस संधि के बारे में वैसे हम लोगों ने थोड़ा सा देख लिया है, लेकिन इस संधि को स्टार्टिंग से हम लोग देख लेंगे। जब स्टार्टिंग से मतलब आप लोग देखिएगा और इसको सॉल्व करने का प्रयास करिएगा। ठीक है, क्लियर है। तो अंटार्कटिक संधि के प्रमुख प्रावधान क्या है? अंटार्कटिक लिख लीजिए यहाँ पर, अंटार्कटिक संधि के प्रमुख प्रावधान क्या है? अंटार्कटिक, क्या यह विधेयक जो अंटार्कटिक विधेयक है, भारतीय अंटार्कटिक विधेयक दो हज़ार बाईस, इन प्रावधानों को प्रभावी ढंग से लागू करता है? तो ये एक सवाल है जिसको आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। चलिए ठीक है, तो सभी का धन्यवाद जितने भी लोगों ने इस सेशन को देखा, अपने दोस्तों तक शेयर करिए। Thank you, thank you very much.